Gita Gopinath उनका नाम है और वो अभी रिसेंटली उन्होंने जो है आईएमएफ के अंदर जो है वो हेड बनी है और आपको लगता है कि अब अगर हमें आईएमएफ कर्जा नहीं देगा या कोई बात करेगा तो हम वो चीज भी इंडिया पे डाल देंगे क्या?
हूँ। ये तो आईएमएफ है जो यूएस एड का हेड रहा है लड़का Rajiv Shah he was Rajiv Shah he was an Indian American तो इंडियंस पूरी दुनिया में छाए हुए हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और ये लड़की जारी बात है अगर वहां पे पहुंची है, काम कर रही है, तो दे थिंक बियॉन्ड बाउंड्रीज, उन्होंने सोचना होता है।
इस वीडियो के अंदर हमने सैयद Wasim Rizwi की बात करनी है जो कि अब हिंदू बन चुका है। हाँ, कि 6 दिसंबर को मैंने इसलिए इस्लाम छोड़ा और हिंदू मजहब इख्तियार किया क्योंकि 6 दिसंबर को अयोध्या के अंदर बाबरी मस्जिद का मुंदहम किया गया था, गिराया गया था, शहीद किया गया था। उस दिन का मैंने इस्तेमाल किया। और मजीद ये Wasim Rizwi, अब Wasim Rizwi तो नहीं कहना चाहिए इसे, जतिंदर नारायण सिंह त्यागी
जय हिंद, स्वागत है आप सबका The Tathya News में। साथियों, पाकिस्तानियों की और पाकिस्तान विचारधारा के जो समर्थक हैं, जो भले ही Hindustan में हो, उनको बहुत ही बड़े झटके लगे हैं। जो 6 दिसंबर को पहली बात तो जो बाबरी का ढांचा गिरा था, उसकी जो वो है वो एनिवर्सरी थी, जो उसका बरसी थी, उसको वो लोग भुला नहीं पा रहे थे। उसके बाद जो दो तीन चीज़ें हो गई, इतनी खतरनाक हो गई कि इनको क्या है, बरनौल की जो है वो शॉर्टेज आ गई है हमारे देश में। बरनौल इन लोग को इतनी लगा ली है कि मिलना कम हो गई। बातें क्या थी, पहला तो जो Wasim Rizwi का घर वापसी हुई, जो Wasim Rizwi जी नारायण त्यागी बने, उस वो घर वापसी इनसे नहीं झेली जा रही। उसके बाद जो Gita Gopinath आईएमएफ की डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बन गई, इनका ये कहना है कि एक तरफ जो है वो Hindustan में जितने ऐसे मुसलमान हैं इनको अपनी तरफ ये मिलाए ले रहे हैं लोग, ये मोदी मिलाए ले रहा है इनके शब्द हैं जो, और दूसरी तरफ जो है वो इंडियंस को दुनिया के अलग-अलग मजबूत जो कुर्सियां हैं वहाँ पर बैठा दे रहा है। तो पूरी चीज़ क्या उधर हम चलते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें।
साइंटिफिक रिलीजन अगर कोई है तो ये है, जिसकी वैदिक हिस्ट्री आज के साइंटिस्ट, वैसे तो मुसलमान कहता है कि जितनी भी साइंटिफिक इन्वेंशंस होती हैं वो ऑलरेडी कुरान में दी हुई हैं, तो भाई साहब किसी एक मुसलमान ने वो इन्वेंशन क्यों नहीं की? वो हवाई जहाज बनाने का, फलां दवा बनाने का, फलां मोबाइल बनाने का, कोई भी चीज़ मुसलमान ने तो बनाई नहीं। तो अगर कुरान में मौजूद है तो तुम तो, कुरान तो तुम्हारी किताब है, तुमसे ज़्यादा किसने कुरान पढ़ा है?
कि 6 दिसंबर को मैंने इसलिए इस्लाम छोड़ा और हिंदू मजहब इख्तियार किया क्योंकि 6 दिसंबर को अयोध्या के अंदर बाबरी मस्जिद का मुंदहम किया गया था, गिराया गया था, शहीद किया गया था। अंदर नारायण मजीद कहता है कि हिंदुइज्म, और ख़ास तौर पे वो कहते हैं कि जो मैंने ये सन्यासी मैं बना हूं, ये दुनिया का, पूरी दुनिया का, पूरी दुनिया का खालिस तरीन मजहब है। फिर और क्या किया इस इस मलून इंसान ने, इस घटिया इंसान ने, इसने किताब लिखी मोहम्मद के नाम से, मोहम्मद के नाम से एक किताब लिखी जो कि इंतहाई मुतनाज़ा। किताब पर मैं बात नहीं करता, मैं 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 इस इस घटिया जलील इंसान की मतलब इन चीज़ों पर हम बात नहीं करते। किताब के अंदर जो एक
की पोजीशन डिफरेंट है।
साथियों, जिसको कहते हैं ना, जब झटके लगने चालू होते हैं किसी किसी को अपनी गलतियों की, जब कहते हैं ना किसी के पापों का घड़ा भर जाता है, तो पापों का घड़ा भरने के बाद जब उसको सजाएं मिलनी उसकी चालू होती हैं, तब फिर वो बेचारा एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक हालांकि बेचारा कहना भी यहाँ पर गलत है क्योंकि उसने खुद की सजाएं रही हैं, उसकी खुद की गलतियाँ रही हैं, तो वो एक के बाद एक, एक के बाद फिर वो बेचारा, फिर बेचारा मतलब कि वो समझ नहीं पाता है कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, किधर से इधर देखें उधर देखें, किधर से पड़ रही, किधर से लात पड़ रही, किधर से मुक्का पड़ रहा है, किधर से जो चप्पल उड़ते हुए आ रही, किधर से जो लाठी पड़ रही है, उसको वो चीज़ समझ में नहीं आती। यही चीज़ है पाकिस्तान की, पाकिस्तान के साथ में चल रही है। इनके साथ में आप देखिए तो कोई मतलब हर तरफ जितने भी पॉसिबल एस्पेक्ट्स हैं जिसके ज़रिए किसी एक देश में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, उनमें से एक भी बचा हुआ नहीं है जिससे पाकिस्तान को प्रॉब्लम ना आ रही हो। गवर्नमेंट इनकी जो है फ्लॉप शो है, एकदम ही फ्लॉप शो है, एकदम घटिया घिसी पिटी रद्दी इनकम्पिटेंट, जो कि एकदम कह सकते हैं एकदम ना ही काबिल हैं, ना ही कर्मठ हैं, ना ही उनका कोई विज़न है, ऐसे लोगों की इनके देश में सरकार है। और ये उसकी उनको कोस भी नहीं सकते क्योंकि इन्हीं लोगों के वोट से बनी है वो, कोई बाहर वाले ने आके नहीं दिया, आसमान से वोटर आके उनको वोट नहीं देगा, इन्हीं के लोगों ने उनको वोट दिया, इन्हीं के लोगों से वो बनी है। दूसरी चीज़, जो इनकी आर्मी थी वो भी इस समय फटे हाल कंगाल घूम रही है। आर्मी का काम किसी देश में क्या होता है, वहाँ के लोगों की सुरक्षा करना। इनकी आर्मी क्या है, इन्हीं के लोगों को लपेट देती है, कहीं बलूचिस्तानियों को लपेट देती है, कहीं किसी सिंधी को पकड़ पकड़ के हिरासत में डाल देती है, कहीं खैबर पख्तून वालों को जो है वो अंदर कर देती है, कहीं सीधे ही निपटा डालती है। ये सब चीज़ें। उसके बाद बची कुछ ही जो है वो किसी नॉर्मल इंसान की ज़िंदगी बचती है, वो रहती है डेली मर्जी का जो है वो थोड़ा भाई क्या होगा, थोड़ा एंटरटेनमेंट के लिए मूवी भी देख लो। तो वैसे ही इनके यहाँ पे लोग मानते हैं कि आधे देश मानते हैं कि वो हराम है, थोड़ा मूवी भी देख लो, थोड़ा कुछ खा पी लो, थोड़ा कुछ ऐसे रेस्टोरेंट वगैरह में चले जाओ, वरना घर में कुछ बना लो। यही होता है नॉर्मल आदमी का टाइम पास, यही सब होता है। थोड़ा सा कहीं घूमने चले जाओ, हर चीज़ पे जो है वो इनका वाट लगी है पूरे पाकिस्तानियों की। ये कुछ खा पी बना सकते नहीं क्योंकि इतनी महंगाई होती जा रही है, जो नॉर्मल खाने की चीज़ें हैं वो इनका महंगा होता जा रहा है, जो इनकी पसंदीदा चीज़ें हैं वो इतनी महंगी होती चली जा रही हैं कि पाकिस्तानियों को वो, वो अफोर्ड करना मुश्किल हो जा रहा है। और बनाएं किस पे, गैस इनकी तीन टाइम आती है, सुबह दोपहर शाम, वो भी हो गया। आगे तो सुनने में आ रहा है वो भी नहीं आएगी, महंगी भी हो जाएगी, और जो भी तीन टाइम आ रही है वो भी हो सकता है दो टाइम तक भी, एक टाइम तक भी लिमिटेड रह जाए, इतनी गैस की दिक्कत है। ये चीज़।
घूमे फिरे तो ये कहाँ घूमे फिरे, पेट्रोल इनका हर महीने चार रुपये बढ़ रहा है। तो ये बेचारी कौम, बेचारी एक तो मेरे मुँह से पता नहीं बेचारी बार बार निकल रहा है, ये जो कौम है इसको जो बोलें जाहिल कौम बोलें जो बोलें, ये हर तरफ से इसको समझ में नहीं आ रहा है कि हो क्या रहा है। इसको लिए जो वो जो बातें लिखी थी ना इनकी किताबों में कि क़यामत आएगी, जिस दिन क़यामत आएगी उस दिन जो है वो पापी ढूंढ ढूंढ के पकड़ पकड़ के मारे जाएंगे, ऐसा ऐसा होगा, तो वो चीज़ एकदम हम देखें तो एकदम वो चीज़ सच होती हुई नज़र आ रही है। अब ये यहाँ पे पापी कौन है वो लोग खुद ही समझ लें, उनको किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। वो खुद ही अगर अपनी किताबें पढ़ते रहते होंगे तो वो स्वयं ही इस चीज़ को समझ जाएंगे, क्योंकि वो तो कहते हैं ना कि उनके उसके मर्जी के बिना पत्ता भी नहीं हिलता, उसके मर्जी के बिना कुछ भी नहीं होता। ये उन्हीं के शब्द हैं, उन्हीं के लोग के शब्द हैं। तो भैया अब जब हो रहा है उसको एक्सेप्ट करो कि ये उसी का हुक्म है, उसी का हुक्म है, तो सीधी सी बात है, अगर उसी का हुक्म है और तुम उन्हीं को फॉलो करते हो तो फिर उसके हुक्म को गले लगाओ, फिर विरोध क्यों कर रहे हो? फिर दुनिया जहान में क्यों बोलते हो इंडिया ने ये कर दिया या फिर ये इसने वो कर दिया, फलाने ने वो कर दिया, रॉ की साजिश है, इसकी साजिश है, इंडिया का हाथ है, फलाने ढिमकाने, क्यों बोलते हो? फिर उसको स्वीकारो। अगर जैसा जैसा इनकी सिस्टम है, जैसा इनके जो पूरे बिलीव्स हैं, मानना है, उस हिसाब से तो उनको स्वीकारना ही चाहिए। बहरहाल आपकी क्या राय है नीचे comment करके बताइए। मिलते हैं आपसे आने वाले videos में, तब तक के लिए जय हिंद।